नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि OTR में आप किस प्रकार से अपने DOB, अपने नाम में किस प्रकार से बदलाव कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, सफाई कर्मचारी के फॉर्म भरे जा रहे हैं और पिछली बार हमारे आधार और जन आधार से फॉर्म भरे गए थे, तो कईयों की डेट ऑफ बर्थ में, किसी के नाम में, किसी के फादर नेम में मिसमैच है। तो कैसे आप अपना OTR अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हमारी एसएसओ आईडी को लॉगिन कर लेंगे। संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं। तो देखिए एसएसओ आईडी हम लॉगिन कर लेते हैं और हमारे जिस भी कस्टमर के है उसमें DOB में मिसमैच है, तो यहाँ पर हम रिक्वायरमेंट पोर्टल के ऊपर आकर क्लिक करेंगे और रिक्वायरमेंट पोर्टल पर हमने क्लिक कर दिया। थोड़ा नेट की प्रोसेस थोड़ी स्लो है दोस्तों। और ये देखिए ये हमारा खुल चुका है वन टाइम OTR रजिस्ट्रेशन पे हम आ गए और यहाँ पर हमारी डेट ऑफ बर्थ है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं 1 जनवरी 1978, 1978 हमारी यहाँ पर है, जबकि हमारी यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ अलग है। तो हम किस प्रकार से इसको अपडेट करेंगे। नीचे देखिए फेथ एप्लीकेशन फॉर्म आ रहा है, हमें इसके ऊपर क्लिक करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए एसएसओ आईडी मांग रहा है, तो यहाँ पर हम एसएसओ आईडी यहाँ पर टाइप करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए सफाई कर्मचारी भर्ती का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर रेडियो बटन पे क्लिक करेंगे और चेकबॉक्स पे क्लिक करेंगे, सेंड ओटीपी पे हम क्लिक करेंगे। हमारी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी जाएगा, हम ओटीपी यहाँ पर एंटर करेंगे तो ओटीपी आ चुका है और यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। ओटीपी हमारा वेरीफाई हो चुका होगा, वेरीफाइड हो चुका है। सबमिट पे हम क्लिक करेंगे। जैसे हम सबमिट पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए application not moved as application already filled in current user, तो ये एप्लीकेशन हमारी मूव नहीं हो पा रही। फिर हम क्या करते हैं, अपडेट OTR के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर फादर नेम हम यहाँ पर डालेंगे, जो भी कैंडिडेट है उसका फादर नेम हम यहाँ पर डालेंगे। डेट ऑफ बर्थ नीचे आपको देखने को मिल रही है, मोबाइल नंबर आपको देखने को मिल रहा है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, चेकबॉक्स पे क्लिक करके, तो चेकबॉक्स पे हम क्लिक कर देते हैं। सेंड ओटीपी पे हमने क्लिक किया और ये देखिए दस्तावेज से लिया गया डाटा समान है, इसलिए हम अपडेट नहीं किया जाएगा। तो देखिए एरर हमारे सामने आ रहा है, हम इसको ओके पे क्लिक कर देते हैं। तो ये इस प्रकार से हमारे सामने ये एरर आ रहा है और ये OTR हमारा अपडेट नहीं हो पा रहा। तो किस प्रकार से हम हमारी डेट ऑफ बर्थ को मैच करेंगे वो हम आपको बता देते हैं। तो देखिए हमने इसको क्लोज कर दिया और यहाँ पर 1 जनवरी 1978 है। हम यहाँ पर देखिए हमारी प्रोफाइल के अंदर जाएंगे। सबसे पहले हम होम पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हमारी प्रोफाइल को हम अपडेट करेंगे। तो यहाँ पर प्रोफाइल पे हमने क्लिक किया, अपडेट एसएसओ प्रोफाइल, इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमारी ये पेंसिल पे आके, पेंसिल बटन पे आके हमने क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए हमारे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। जो भी डेट ऑफ बर्थ आपकी आधार से है, पहले तो आपको अपने आधार और जन आधार में सेम डेट ऑफ बर्थ कर लेनी है इसको अपडेट करने से पहले, और ये डेट ऑफ बर्थ लिखकर आपको यहाँ पर अपडेट पे क्लिक कर देना। ये देखिए हमारी प्रोफाइल में अपडेट हो चुकी है दोस्तों, और हमने जुलाई का अपडेट किया है और इसके बाद में हम दोबारा से रिक्वायरमेंट पोर्टल पे आते हैं और रिक्वायरमेंट पोर्टल पे आने के बाद में हमें वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। वन टाइम रजिस्ट्रेशन पे हम जैसे क्लिक करते हैं तो देख पा रहे हैं एक जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर ही हमारी। और अभी हम यहाँ पर नीचे आएँगे और नीचे आने के बाद में हमें अपडेट OTR के ऊपर आकर क्लिक करना है। तो देखिए हमारे नीचे, हम नीचे क्रॉस करते हैं, अपडेट OTR का ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पर है। एक जनवरी उन्नीस सौ अठहत्तर हमारे यहाँ पर है। अपडेट OTR पे हमने क्लिक किया। यहाँ पर फादर Name हमें यहाँ पर मेंशन कर देना है। जो भी कैंडिडेट का फादर Name है ध्यानपूर्वक आपको यहाँ पर लिखना है। तो हमारी एक जुलाई हमें करनी है तो यहाँ पर हमें सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। और देखिए ओटीपी सेंड सक्सेसफुली हो चुका है यहाँ पर और ओटीपी हमारे मोबाइल पे आ चुका है। ओटीपी डालने के बाद में हमें फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है। और ये देखिए OTR अपडेट सक्सेसफुली, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमारा OTR अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। एक जनवरी की जगह हमारी एक जुलाई उन्नीस सौ अठहत्तर यहाँ पर हमारी डेट ऑफ बर्थ चेंज हो गई है। तो इस प्रकार से आप भी अपने OTR को अपडेट कर सकते हैं और अपने सफाई कर्मचारी के फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा लाइक शेयर और चैनल के ऊपर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत, राम राम सा।